हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका steno master. दोस्तों अगर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके दोस्तों बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों अगर आप नए हैं तो एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करिए प्ले स्टोर में जाकर steno master. दोस्तों अब बातें बात बताते हैं आपको राजस्थान विधानसभा सचिवालय। जैसे मैंने जिसके फ़ोन भी आ रहे तो मैंने बोला था कि इस महीने 101% आपकी आने वाली है विधानसभा, राजस्थान विधानसभा। आप लोग देख भी सकते हैं कि मैंने कई बार बोला है कि विधानसभा आने वाली है राजस्थान विधानसभा की। तो राजस्थान विधानसभा की वैकेंसी आ गई है और मैंने आपको ये भी बताया था कि इसमें कौन सा फॉन्ट आएगा, क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं, डायरेक्ट स्किल के आधार पर नौकरी है, ना कि उसमें एग्जाम है कोई। पहले आपको बता दूं डायरेक्ट स्किल होगा, इसके बाद आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी, उसके बाद आपका then selection होगा। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखेंगे तो सभी लोग याद रखेंगे डायरेक्ट स्किल है। पहले आपका 140 वर्ड पर मिनट डिक्टेशन बोला जाएगा, ठीक है, और 140 वर्ड पर मिनट जो डिक्टेशन बोली जाएगी वो ध्यान रखना आप लोग, रामधारी खंडवन नहीं बोली जाएगी। जो आप लोग ये सभी सोचें कि 140 में रामधारी खंडवन बोल दी जाएगी और आप लोग निकल जाएंगे तो भूल जाइए, रामधारी खंडवन नहीं बोली जाती, ना आपके पार्लियामेंट में बोली जाती है, ना यहाँ पर रामधारी खंडवन बोली जाएगी। 140 में, 160 में बोली जाती है लेकिन 140 में नहीं बोली जाएगी आपकी। तो 140 में क्या बोली जाएगी? 140 में आपका एडिटोरियल या रामधारी खंड टू, एडिटोरियल या रामधारी खंड टू, ठीक है, वो आप लोग अच्छे से तैयार करिए। और 140 अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो करीब 150 आपकी टच होनी चाहिए, ठीक है। और ये नौकरी जो मिलेगी आपको वो इस आधार पर नहीं मिलेगी कि आपकी 150 है तो आपको नौकरी मिल जाएगी, नहीं, आपकी छः वैकेंसी है। इसका मतलब है जिसकी एक्यूरेसी बहुत होगी। देखिए पहले के ज़माने में क्या था, पहले के ज़माने में आपके 160 और 140 के स्टूडेंट्स नहीं मिलते थे, ठीक है, और वैकेंसी निकलती थी इस आधार पे कि मुझे लेना ही लेना है, ठीक है। और अब इस आधार पे निकलती है कि काट छांट कितने करे जाएं लड़के वहाँ पर, है ना, इसमें इतने परसेंट लड़का निकल जाएगा, इसमें इतने परसेंट निकल जाएगा। हर जगह एक बांध बना दिया गया है, एक बाउंडेशन बना दिया, पानी की लहर को रोकने के लिए बांध बनाए जाते ना, वैसे ही यहाँ पर ब्रेकर बनाए गए हैं, ठीक है। इतने लड़के यहाँ छांटने, इतने लड़के, ताकि एट लास्ट वहाँ पर इतने ही लड़के मिले उनको, ठीक है। तो वही यहाँ पर किया गया है। एक सौ चार, अब सोचिए आपकी कि टाइपिंग स्पीड यहाँ पर देखिए कितनी मांगी है, है ना। तो टाइपिंग स्पीड अगर इतनी मांगी है तो आप टाइपिंग स्पीड साहब पचास मांगी है, समझिए। और ये आपका सब कुछ होगा गिल पे, ठीक है। और आप लोग सभी लोग 140 वर्ड पर मिनट मांगी है तो 140 वर्ड पर मिनट जो सिलेक्शन होंगे वो याद रखना एक्यूरेसी के आधार पे होंगे। एक्यूरेसी का मतलब होता है कितने परसेंट आप सही पढ़ते हैं, सही टाइप करते हैं। जितने परसेंट आप सही टाइप करेंगे उस आधार पे आपको नौकरी मिलेगी। मतलब अगर आप रीडिंग अच्छी है आपकी, जबरदस्त तरीके से रीडिंग है, तो आप इसको सिलेक्शन को पाने का सोचिए।
अन्यथा आप भूल जाइए कि आपको ये नौकरी मिलने वाली है। जो स्टूडेंट्स जिनके 100 वर्ड पर मिनट है, ठीक है, तो वो तो आप सिलेक्शन भूल जाओ कि इसमें होना है, ठीक है। जिनका 80 है वो भी भूल जाओ कि इसमें सिलेक्शन होना है। देखो कड़वे के लिए हम जाने जाते हैं, जो सच बात है, ये किसी का मनोबल डाउन नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपको अंधकार में भी नहीं रख रहे हैं। जब आप 80 में हैं, ठीक है, जब आप 80 कितने दिन में लेके आए, तो 160 आप 2-4 महीने में ले आएंगे, बताइए आप नहीं ला पाएंगे ना। जो 120 है वो ला सकता है, ठीक है। और जो आपको कहे कि नहीं हम 100 में 140 ले आएंगे, 160 हम ले आएंगे 2 महीने में, नामुमकिन है, ठीक है। हाँ, कोशिश आप कर सकते हैं, आप एप्लीकेशन में जाइए, एडवांस आउटलाइन ले लीजिए, ठीक है, उससे आप बड़े बड़े वाक्यांश बनाने लगेंगे, ठीक है। और उस वाक्यांश के बाद ढंग से इसके बाद प्रैक्टिस क्लासें में करिए, हम कोशिश करेंगे टच कराने की, ठीक है, लेकिन टच कराने की कोशिश करेंगे, लेकिन रीडिंग भी आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो आप ये समझ लीजिए कि और ये ज़्यादा से ज़्यादा खींच के दो महीने, दो तीन महीने, तो तीन महीने में सब स्किल वगैरह करवा लेगा, ठीक है। तो आप ये समझ लीजिए कि आपको करना कैसे है। तो दो घंटे आपको टाइपिंग का मिलेगा, ठीक है। तो आपका 140 वर्ड पर मिनट के हिसाब से 100 मतलब चार दस मिनट डिक्टेशन बोली जाएगी, इसका मतलब हो गया करीब एक सौ चौदह सौ वर्ड बोले जाएंगे, जिसको दो घंटे में आपको टाइप करना है, ठीक है। और टाइप करके आपको देखना है कि कॉमा गलती कहाँ पर है वगैरह, एक्यूरेसी बिल्कुल गल, मतलब कोई भी टाइपिंग गलती नहीं होनी चाहिए। टाइपिंग की गलती आप सही सुधारेंगे तो कैसे सुधारेंगे? टाइपिंग गलती आपको टाइप करके, ये नहीं कि आप शॉर्ट हैंड से ही लिखें तो आपकी टाइपिंग सुधरेगी, हिंदी सुधरेगी, ये आपकी भ्रम है। आपने देखा होगा कोचिंग मंडियों में कि शॉर्ट हैंड में ज़्यादातर क्या करते हैं कि शॉर्ट हैंड की रखे रहते हैं और साथ में टाइपिंग का भी रखे रहते हैं। उससे केवल और केवल पैसा बना सकते हो, उससे कुछ नहीं कर सकते हो। घर में आप लोग टाइप करिए, हिंदी टाइप करिए पेपर, उससे आपकी टाइपिंग सुधरेगी। शॉर्ट हैंड केवल रीडिंग से सुधरती है, ठीक है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना। और ये ऑनलाइन सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म होता है मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। अब मैं बाकी का नहीं जानता। तो रीडिंग प्रोसेस अगर आपकी अच्छी होगी, आपके कई ज़िलों के लोग होंगे, आप उनके सामने जब पढ़ेंगे तो आपकी जो अंदर के डर है वो भी निकल जाएगा, ठीक है। आप रीडिंग ज़बरदस्त करने लगेंगे तो टाइपिंग आपकी ऑलरेडी अच्छी है, आप डेली टाइप करते थे पेपर, ठीक है, मेरे कहने पे, तो आपकी टाइपिंग भी अच्छी है, आप ऑटोमेटिक निकल जाएंगे। तो रीडिंग प्रोसेस में एक्यूरेसी आप बढ़िया करिए, ठीक है। और इसको टाइप करने के बाद आपकी टाइपिंग होगी, ठीक है। और टाइपिंग के बाद आपका सिलेक्शन है, उसमें कुछ है थोड़ी ना, उसमें थोड़ा और कंप्यूटर का थोड़ा सा सिस्टम है तो कंप्यूटर का आप लोग देख लीजिएगा। तो सभी लोग, और दोस्तों ये आपका प्रोसेस डायरेक्ट स्किल है, ना कि एग्जाम है। पहले आप लोग ये क्लियर कर लीजिए कि एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट स्किल के आधार पर नौकरी है, ठीक है। और छः वैकेंसी है राजस्थान विधानसभा सचिवालय, बहुत बेस्ट वैकेंसी है। और मैं साल भर से बोल रहा हूँ, ये जो स्टूडेंट्स नौकरी नहीं पाएंगे वो अपने आधार पर नौकरी पाएंगे, क्योंकि उनकी इच्छा ही नहीं है नौकरी पाने की, क्योंकि मैंने देखा कि रिपोर्टर बैच में कितने लोग सीरियस हैं और कितने मेरे पास फ़ोन आते हैं। राजस्थान विधानसभा की जब से वैकेंसी आई कम से कम 500 कॉलें आ गए होंगे, लेकिन ज्वाइन कितने लोग करते हैं, फीस कितनी है, मतलब सोचिए आप, उसमें फीस पूछेंगे कितनी है, कितने घंटे क्लास चलती है, ये पूछेंगे, सर टाइपिंग सॉफ्टवेयर है आपके पास, ये चीज़ें हैं। आप सोचिए, उनको मेन मकसद ये नहीं है, उनको मेन मकसद है कि आपकी स्पीड कितनी है। मतलब आप सोचिए आईएएस का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, ठीक है, आईएएस का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, आपको मैंने एक साल पहले बोला था, एक साल पहले से मैं बोलता जा रहा हूं कि राजस्थान विधानसभा की वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। अगर आपने अब तक तैयारी नहीं करी है तो अब आप तैयारी बिल्कुल मत करिएगा, आगे जो वैकेंसी आने वाली है उसकी तैयारी करिएगा, इसको तैयार करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। जब आपने साल भर में इतना नहीं किया तो अब आगे आपका नहीं होने वाला है, दो महीने में कुछ नहीं कर पाएंगे आप, 100 से 140 नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आपको जागने की इतने दिन में ज़रूरत नहीं है आपको। और ये बिल्कुल कड़वा सच बोल रहे हैं, क्योंकि चूंकि अभी आप तैयारी करोगे फिर पेपर दोगे, पेपर में छः वैकेंसी हैं, आप सोचो जो तीन तीन साल, दो दो साल, चार पाँच पाँच साल से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, वो 160 170 बढ़िया एक्यूरेसी ला रहे हैं और आप 100 से 160 में नौकरी पा जाओगे तुरंत खट्टे से, हो नामुमकिन है, ठीक है। इसलिए मैं फ्रस्ट्रेट नहीं कर रहा हूँ, मैं सच बोलने के लिए जाना जाता हूँ। इसलिए स्टूडेंट्स अच्छे से तैयारी करेंगे, जो 120 प्लस हैं वही तैयारी करेंगे ढंग से इसको, ठीक है। और रीडिंग, हाँ, लेकिन तैयारी करना ये नहीं करिएगा कि तैयारी करना ही छोड़ दीजिएगा, तैयारी करना है क्योंकि लोकसभा सोचिए कितने आ, महीने बाद हुई थी, है ना। लोकसभा में ये था कि अगले महीने होना, अगले महीने होना, कितने महीने बाद हुई थी, तो ये भी नहीं कहा सकता कि नहीं तीन महीने बाद ही हो जाएगी, दो महीने बाद या महीने भर बाद ही हो जाएगा, ऐसा भी नहीं कहा जा सकता है। दोस्तों जो बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स मेरा नंबर है, नंबर भी नोट कर लीजिए, seven nine zero five four three double eight nine four. इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करिएगा। 500 मंथली है और रात में 8 बजे से क्लास चलती है। वो बैच अगर फुल हो गया तो एक बैच मैं सुबह भी लगा दूंगा, ठीक है। राजस्थान विधानसभा की गारंटी है कि मेरा स्टूडेंट निकलेगा, लेकिन ये नहीं कहता कि 32 लड़के हैं तो 32 वैकेंसी भी नहीं है तो मेरा कैसे हो सकता है। लेकिन हाँ, उस 32 में से एक निकलेगा, दो निकलेंगे, ये कंफर्म है। लेकिन जो पढ़ने वाला बंदा होगा, जो जिसके अंदर लगन होगी, पागलपन होगा, वो लड़का निकलेगा, लिख के ले लो मेरे बैच से, ठीक है। अब लगन कितने लोगों में है, ये मैंने आज तक देखा है कि 98% लोगों में लगन नहीं होती है विधानसभा लेके। हाँ, लगन होती है कि मुझे पार्लियामेंट में जाना है, मोदी जी के सामने होंगे, है ना, और उपराष्ट्रपति जी के सामने होंगे, राज्यसभा में जाना है। जो स्टेट के होंगे वो सोचते हैं मुख्यमंत्री जी के सामने होंगे। सपने बहुत अच्छे हैं लेकिन मेहनत नहीं है उतनी, तो सपने पाला जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, खुली आंखों से सपने देखो, बस ये है। तो आप लोग तैयारी करो। और दूसरा ये है कि जो ऑफलाइन में आना चाहते हैं तो कानपुर की क्लास है, ठीक है। बर्रा में आपकी सुबह आठ बजे क्लास चल रही है, बाकी आपकी यशोदा नगर में चल रही है, तो आप लोग यशोदा नगर में आके सभी लोग पढ़ सकते हैं। आप लोग यशोदा नगर में आइए, यहाँ भी पढ़ सकते हैं, बर्रा में आइए वहाँ भी पढ़ सकते हैं। और रिपोर्टर के ढंग का एक बैच बनाना है, उसमें सभी लोगों को एनरोलमेंट दीजिए, एनरोलमेंट करवा के और सभी लोग आ जाइए। आप लोग के पास बेस्ट चांस है। मुझे रिपोर्टर का इस बार बंदा निकालना निकालना है राजस्थान विधानसभा लोकसभा में तीन स्किल पास हुए थे, ठीक है, इसमें मुझे पास कराने, लेकिन उसमें अच्छे लड़के थे मेरे पास। इस बार भी मेरे पास हैं, लेकिन दो चार ही हैं अच्छे। अभी लड़के मुझे उस तरीके लेवल के मिले नहीं, अभी मिले हैं तो मुझे ऑफलाइन में मुझे कोई नहीं मिला अभी। तो आप लोग ऑफलाइन में आइए और ढंग की क्लास एक ऑनलाइन में तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सजेस्ट करिए, ऑफलाइन में भी आएंगे तो आपका एक पर्टिकुलर बनाएंगे, उसमें कायदे से ढंग का आपकी एक एक एडवांस आउटलाइन पूरी पढ़ाई जाएगी। पहले एडवांस आउटलाइन ढंग से पढ़ाएंगे, इसके बाद डिक्टेशन क्लास चलेंगी दो दो घंटे, ठीक है। और यहाँ पर भी जैसे ही आपका स्किल टेस्ट की डेट आ जाएगी तो यहाँ भी दो दो तीन तीन घंटे क्लास चलेगी आपकी। ये जो रात वाली क्लास है ये आठ बजे से लेकर ग्यारह बारह बजे तक फिर रात में क्लास चला करेगी, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग बर्रा में भी आ सकते हैं, ठीक है। आप बजरा बर्रा से आगे आएंगे तो जय भारत स्कूल किसी से पूछिएगा तो उसके जस्ट बगल में ही है। और यहाँ पर आइएगा यशोदा नगर बजरंग चौराहा किसी पूछिएगा, उसके दस कदम आगे ही मेरी कोचिंग है। तो सभी लोग आइए और तैयारी करिए ढंग से। और जो बाहरी स्टूडेंट्स आना चाहते हैं तो आप आइए, बर्रा में आकर रहिए, बर्रा में ही आपका ये होगा क्योंकि वहाँ फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी है। चलिए दोस्तों, तो आप लोग तैयारी करिए, कोई दिक्कत कोई समस्या है तो आप लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। एक सौ साठ, एक सौ चालीस कोई ज़्यादा नहीं है, लेकिन एक सौ चालीस हमेशा एडिटोरियल बोली जाती है, चाहे आपके पार्लियामेंट में हो चाहे आपकी यहाँ पर हो। एक सौ चालीस ठीक ठाक होती है, मतलब मॉडर्न होती है, और जो आपकी एक सौ साठ होती है वो बहुत ईजी होती है। एक सौ चालीस निकालना आसान नहीं है, लेकिन एक सौ साठ निकालना बहुत आसान है। बशर्ते एक्यूरेसी दोनों में होती है और एक्यूरेसी एक सौ साठ में नहीं निकाल पाते हैं, एक सौ चालीस में सब निकाल लेते हैं। तो ये चीज़ें आपकी हो जाती हैं, इस चीज़ का आप लोग थोड़ा ध्यान रखेंगे। चलिए दोस्तों, कोई समस्या कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग बताएंगे, और मैंने आज काफ़ी कुछ सुनाया भी है। <laughs> चलिए दोस्तों, आप लोग तैयारी करिए। मेरा मतलब मोटिव ये है कि आप एक साल में नहीं जगे, है ना, तो आप अब अब मेरे पास आते हैं, सर वैकेंसी कब आएगी, वैकेंसी कब आएगी। जब वैकेंसी आ गई तो बड़बड़ा के जो है, अब बड़बड़ा के सर मेरी सौ है, मेरी कैसे होगा। तो ये चीज़ें देख के थोड़ा सा अजीब लगता है कि अभी तक क्यों नहीं सजग हुए। जैसे आप लोग मेरे कोचिंग में ही कह रहे थे, ऑफलाइन में भी ऑनलाइन में भी देखने का अनुभव है, तो लड़के क्या करते हैं, जैसे ही स्किल हो जाता है वैसे निकल जाते हैं, फिर जब स्किल की डेट आती तब आते हैं, फिर उनका होता नहीं है, साल बर्बाद हो जाता है पूरा।
अब राजस्थान विधानसभा कब आएगी आप सोचिए, मैंने तो साल भर पहले ही सजाया था। आप लोगों ने अगर अगर चैनल ज्वाइन किया होगा, रेगुलर फॉलो करते होगे तो आपको बहुत पहले मैंने ये चीज़ें संदेशे दे दिए थे। जैसे राज्यसभा का मैं बहुत दिन से कह रहा हूँ कि राज्यसभा की आने वाली है, ठीक है, इसके बाद लोकसभा की फिर आने वाली है वैकेंसी, तो आप लोग तैयारी करिए। और अगर आप, और ये भी मैं बता दूं आपको कि parliament reporter के टीचर, ये भी मैं बता दूं आपको, ये आपको हर कोई बोलेगा कि मैं रिपोर्टर की तैयारी करवा रहा हूँ, रिपोर्टर की तैयारी, हर किसी को रिपोर्टर की तैयारी नहीं करवाता है, पहले आप लोग ये समझ लीजिए, ठीक है। रिपोर्टर की हर कोई तैयारी नहीं करवाता है। जो आप ये क्लिप डाल दे और ऑडियो डाल दे आपकी और रिपोर्टर की तैयारी हो गया, ऐसे रिपोर्टर की तैयारी नहीं होती है। रिपोर्टर की तैयारी के पर्टिकुलर एक टीचर ढंग का चाहिए, ठीक है, उससे तैयारी करिए ताकि सिलेक्शन हो, ठीक है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।